Hi friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे Section eighty C में इनकम टैक्स बचाने के दस नए तरीकों के ऊपर। Income tax act के Section eighty C के तहत एक वित्त वर्ष में अलग अलग योजनाओं में डेढ़ लाख रुपए तक का निवेश करके आयकर बचाने का मौका लोगों के पास होता है। ज़्यादातर लोग L I C, P P F आदि में ही इन्वेस्ट करके टैक्स को बचाते हैं, लेकिन ऐसे कई और ऑप्शन होते हैं जहां पर आप इन्वेस्ट करके Section eighty C का लाभ उठा सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में जानते हैं Section eighty C के बारे में और उन दस तरीकों के बारे में जिससे आप इनकम टैक्स को बचा सकते हैं। तो शुरू से आखिर तक जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। सबसे पहले बात करेंगे कर्मचारी भविष्य निधि की, यानी कि ई पी एफ के बारे में। कर्मचारी भविष्य निधि में वो रुपया जमा किया जाता है जो कि हर कर्मचारी की बेसिक सैलरी का बारह प्रतिशत का हिस्सा हर महीने काट लिया जाता है। ई पी एफ में डेढ़ लाख तक की अमाउंट पर आयकर में छूट का दावा किया जा सकता है। वित्त वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के लिए ई पी एफ में जमा राशि पर आठ प्रतिशत का ब्याज दिया जाएगा। दूसरा आता है सार्वजनिक भविष्य निधि यानी कि पी पी एफ में निवेश। पी पी एफ खाते में जमा अमाउंट पर धारा eighty C के तहत हर कटौती के लिए पात्र होते हैं। पी पी एफ में अकाउंट खोलने के लिए मिनिमम पाँच सौ रुपये से खाता खोला जाता है, जबकि पूरे वित्त वर्ष में ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ लाख रुपए जमा करके हर छूट का दावा किया जा सकता है। पी पी एफ में जमा अमाउंट पर हर साल ब्याज मिलता है, जिसे कि वित्त मंत्रालय द्वारा निर्धारित किया जाता है। वित्त वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के लिए ब्याज की दर सात पॉइंट आठ परसेंट है। पी पी एफ का पंद्रह साल का कार्यकाल होता है, जिसके लिए निकासी दर मुफ्त होती है। पी पी एफ में जमा राशि पर लोन भी लिया जा सकता है और इस अमाउंट पर कोई टैक्स नहीं लगता। तीसरा आता है फिक्स्ड डिपॉजिट में इन्वेस्ट। सावधि जमा में जमा की गई अमाउंट पर पाँच साल के लिए आयकर स्कीम में बैंक में रखी जाती है, तो उस अमाउंट पर eighty C के तहत कर में छूट के पात्र हो जाते हैं। इसमें डेढ़ लाख रुपए तक का कर लाभ कमाया जा सकता है। इसमें जमा अमाउंट पर सेवन से नाइन परसेंट का ब्याज मिलता है, जबकि इसमें हर बैंक अलग अलग ब्याज देता है। इसमें एक दिक्कत ये है कि अगर आपने अपने डिपॉजिट को मैच्योरिटी के बाद निकाला तो ब्याज के रूप में जो भी अमाउंट मिलेगा वो टैक्सेबल इनकम में जोड़ दिया जाता है। चौथा आता है राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र यानी कि एन एस सी।
एन एस सी जिस वित्तीय वर्ष में खरीदे जाते हैं उसी वर्ष को उसी वर्ष में कर बचाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। धारा अस्सी सी के तहत करों को बचाने के लिए एन एस सी में डेढ़ लाख तक का निवेश किया जा सकता है। एन एस सी को रजिस्टर्ड डाकघरों से खरीदा जा सकता है, लेकिन इसकी परिपक्वता यानी कि मैच्योरिटी अवधि पाँच साल की होती है। इसमें ब्याज सालाना मिलता है, लेकिन इस ब्याज का टैक्स लगता है। पांचवा आता है यूनिट लिंक्ड बीमा योजना में निवेश यानी कि यूलिप। यूलिप बीमा और निवेश का मिश्रण होता है। यूलिप में इन्वेस्ट किया गया अमाउंट का एक हिस्सा बीमा प्रदान करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और बाकी का अमाउंट स्टॉक मार्केट में लगा दिया जाता है। यूलिप में डेढ़ लाख रुपए तक निवेश करके आप धारा अस्सी सी के तहत आयकर बचाने के लिए पात्र बन जाते हैं। यूलिप गारंटीकृत रिटर्न नहीं होते क्योंकि ये इक्विटी मार्केट लिंक किए गए उत्पाद होते हैं। यूलिप का नुकसान ये होता है कि ये स्पष्ट रूप से नहीं बताते कि इन्वेस्ट कहाँ किया गया है और कमीशन और दूसरे खर्चों के लिए कितना रुपया काटा गया है। छठा आता है सुकन्या समृद्धि योजना में इन्वेस्ट करना। सुकन्या समृद्धि योजना में एक लड़की के जन्म के बाद से दस साल तक की उम्र तक कभी भी खाता खोला जा सकता है। इसमें हर साल मिनिमम एक हज़ार रुपये से लेकर ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ लाख रुपए जमा किए जा सकते हैं। धारा अस्सी सी के तहत इस योजना के माध्यम से डेढ़ लाख रुपए तक का इनकम टैक्स मुफ्त होता है। सुकन्या समृद्धि योजना एक वित्त वर्ष दो हज़ार सोलह के लिए ब्याज की दर आठ पॉइंट छह निर्धारित की गई थी। इस योजना की समाप्ति पर मिलने वाले कुल ब्याज पर टैक्स नहीं लगता। ये खाता खुलने की तिथि से इक्कीस साल या फिर लड़की की उम्र यानी कि अठारह साल होने तक चलता रहता है। सातवां आता है वरिष्ठ नागरिक बचत योजना। वरिष्ठ नागरिक बचत योजना भारत सरकार का उत्पाद है। ये सबसे सेफ इन्वेस्ट ऑप्शन है। साठ साल से ज़्यादा आयु वाले व्यक्ति इस खाते को खोल सकते हैं। इस योजना के तहत पाँच साल के लिए निवेश निकाला नहीं जा सकता। जमाकर्ता ये जमा और तीन साल के लिए बढ़ा सकता है। इस योजना में जमाकर्ताओं को आठ से नौ प्रतिशत तक ब्याज मिलता है। निवेश से जो भी ब्याज मिलता है वो भी टैक्सेबल नहीं होता। आठवां आता है दो बच्चों की ट्यूशन फीस। एक या दो बच्चों की शिक्षा यानी कि एजुकेशन के लिए फ़ीस के रूप में जो भुगतान राशि होती है वो आयकर से मुफ्त होती है और आप धारा अस्सी सी के तहत इसका लाभ ले सकते हैं। अगर बच्चे जुड़वा हैं तो इसका लाभ तीसरे बच्चे को भी मिल सकता है। ध्यान ये देना होता है कि केवल भारत सरकार को चुकाई गई फीस ही इसके दायरे में आती है। नंबर नौ है infrastructure bond. Infrastructure bond infra bond के नाम से लोकप्रिय है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों द्वारा जारी किए जाते हैं।
इसे सरकार जारी नहीं करती। इसमें Section eighty C में एक लाख रुपए तक की छूट इनकम टैक्स से मिलती है, जबकि Section eighty C C F में बीस हज़ार रुपये की अतिरिक्त अमाउंट में छूट मिल जाती है। दसवां आता है होम लोन पेमेंट। आप होम लोन की मूलधन यानी कि प्रिंसिपल अमाउंट पर धारा अस्सी सी के तहत कर में छूट पा सकते हैं। अगर आपने एक नया घर खरीदा है और उसके लिए आवास ऋण यानी कि होम लोन लिया है तो आप धारा अस्सी सी में इसका लाभ ले सकते हैं। ध्यान आपको ये देना है कि यहाँ पर केवल आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है यानी कि ब्याज को अलग हटा दिया जाए तो उस पर ही अस्सी सी के तहत आपको छूट मिलती है। ब्याज वाला हिस्सा भी आयकर की छूट के लिए पात्र है, पर अस्सी सी के तहत नहीं होता। ये धारा चौबीस के तहत आता है। तो फ्रेंड्स, इन दस तरीकों से आप इनकम टैक्स को बचा सकते हैं। यहाँ पर आपको ध्यान ये देना होगा कि सरकार इन सभी जरियों से धन का इन्वेस्टमेंट करने पर इसलिए छूट देती है ताकि लोगों में बचत और इन्वेस्ट की प्रवृत्ति को बढ़ावा दिया जा सके। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you very much.